दोस्तों, आज आरसीबी और सीएसके की टीम के बीच आईपीएल का सबसे खतरनाक रोमांचक मुकाबला खेला गया, जहां इस मैच के बाद पता लगता कि कौन सी टीम प्लेऑफ में पहुंची। और जब इस मैच में टॉस हुआ तो टॉस चेन्नई ने टॉस जीतकर इस मैच में गेंदबाजी करने का फैसला किया था। और दोस्तों, उनका ये फैसला आज बेहद ही खराब साबित हुआ, क्योंकि इस मैच में Virat Kohli शुरुआत से ही आक्रामक बैटिंग कर रहे थे और एक के बाद एक छक्के मार रहे थे, जिससे उन्होंने अपने इरादे इस मैच में साबित कर दिए थे कि वो इस मैच में कुछ बड़ा करने वाले हैं। इसी बीच दोस्तों डुप्लेसी इस मैच में काफी संभल कर बैटिंग कर रहे थे, लेकिन Virat Kohli का बल्ला इस मैच में पूरी तरह गरजे जा रहा था। और जब इसके बाद वो अपने अर्धशतक से केवल तीन रन दूर खड़े थे, तभी दोस्तों उनको मिचेल सेंटनर ने आउट कर दिया। और दोस्तों कोहली उनतीस गेंदों में चार छक्के तीन चौकों की मदद से सैंतालीस रन बनाकर आउट हुए थे। जहां इसके बाद बैटिंग करने रजत पाटीदार उतरे और दोस्तों पाटीदार ने इस मैच में कमाल की बल्लेबाजी करी, लेकिन इसी बीच जहां डुप्लेसी काफी धीमी बल्लेबाजी कर रहे थे, उन्होंने एकदम से अपनी पारी में गियर लगाते हुए एक के बाद एक छक्के जड़ दिए और अपना 50 रन भी पूरा कर डाला था। लेकिन दोस्तों इसी बीच 113 रन के स्कोर पर सेंटनर ने उन्हें रन आउट कर दिया और डुप्लेसी उनतालीस गेंदों में तीन छक्के तीन चौकों की मदद से चौवन रन बनाकर आउट हुए थे। जहां उनके आउट होने के बाद बल्लेबाजी करने कैमरॉन ग्रीन उतरे और दोस्तों कैमरॉन ग्रीन ने इस मैच में काफी शानदार बल्लेबाजी करी। इसी बीच दोस्तों रजत पाटीदार भी काफी तगड़ी बैटिंग कर रहे थे और इन दोनों बल्लेबाजों ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए 50 से ज्यादा रनों की पार्टनरशिप भी कर ली थी। और दोस्तों रजत पाटीदार तो अपने अर्धशतक के काफी करीब पहुंच गए थे, लेकिन इसी बीच एक सौ चौरासी रन के स्कोर पर शार्दुल ठाकुर ने रजत पाटीदार का आउट कर दिया। और दोस्तों पाटीदार 23 गेंदों में चार छक्के दो चौकों की मदद से इकतालीस रन बनाकर आउट हुए थे। जहां उनके आउट होने के बाद कार्तिक इस मैच में बल्लेबाजी करने उतरे और कार्तिक ने इस मैच में छह गेंदों में चौदह रन बना दिए थे, लेकिन दोस्तों वो दो सौ एक रन के स्कोर पर तुषार देशपांडे की गेंद का शिकार बन गए थे। जहां इसके बाद मैक्सवेल बल्लेबाजी करने उतरे और दोस्तों मैक्सवेल ने भी पांच गेंदों में सोलह रन बना दिए थे। हालांकि आखिरी ओवर में वो भी शार्दुल ठाकुर की गेंद का शिकार बन गए थे। लेकिन दोस्तों एक तरफ इस मैच में कैमरॉन ग्रीन सत्रह गेंदों में तीन छक्के तीन चौकों की मदद से अड़तीस रन बनाकर नॉट आउट रहे थे। जहां इस मैच में आरसीबी ने दो सौ अठारह रन बनाए थे पांच विकेट के नुकसान पर और इस मैच में चेन्नई की तरफ से शार्दुल ठाकुर को दो विकेट हाथ लगी थी और इस मैच में तुषार देशपांडे और सेंटनर को एक एक विकेट हाथ लगा था। लेकिन इस मैच में दोस्तों चेन्नई के गेंदबाज काफी महंगे साबित हुए, खास करके शार्दुल ठाकुर। उन्होंने अपने चार ओवर में इकसठ रन दिए थे। तो दोस्तों तुषार देशपांडे ने भी अपने चार ओवर में उनचास रन दिए और इस मैच में Ravindra Jadeja ने भी अपने तीन ओवर में चालीस रन दिए थे।
और दोस्तों अब चेन्नई को ये मुकाबला जीतने के लिए 219 रन बनाने थे, लेकिन उन्हें प्लेऑफ में पहुंचने के लिए कम से कम 201 रन बनाने थे। और जब चेन्नई की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो फिर उनकी शुरुआत बेहद ही खराब रही, क्योंकि पहले ही गेंद पर मैक्सवेल ने कप्तान गायकवाड़ को आउट कर दिया था और गायकवाड़ अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। जहां एक तरफ इस मैच में रचिन रविंद्रा काफी शानदार बैटिंग कर रहे थे, लेकिन तभी दूसरी तरफ यश दयाल ने ड्रायल मिचेल को आउट कर दिया था और वो चार रन बनाकर आउट हुए थे। जहां इसके बाद अजिंक्य रहाणे बल्लेबाजी करने उतरे और इसके बाद रचिन रविंद्रा और इन दोनों बल्लेबाजों ने यहां से 50 से ज्यादा रनों की पार्टनरशिप करी और चेन्नई की इस मैच में वापसी कराई। लेकिन दोस्तों पिचासी रन के स्कोर पर रहाणे 33 रन बनाकर लोकी फर्ग्यूसन की गेंद का शिकार बन बैठे और इसके बाद बैटिंग करने शिवम दुबे उतरे, जो कि इस मैच में बेहद ही खराब बल्लेबाजी कर रहे थे। लेकिन इसी बीच रचिन रविंद्रा ने कमाल की बल्लेबाजी करते हुए अपना अर्धशतक पूरा कर डाला था और ऐसा लग रहा था कि चेन्नई की जीत अब पूरी तरह पक्की दिख रही है, क्योंकि रचिन रविंद्रा पूरी तरह शानदार फॉर्म में दिख रहे थे। लेकिन इसी बीच गलत तालमेल की वजह से रचिन रविंद्रा इकसठ रन बनाकर रन आउट हो बैठे और इसके बाद शिवम दुबे भी इस मैच में केवल सात रन बनाकर कैमरॉन ग्रीन की गेंद का शिकार बन बैठे। और दोस्तों इस मैच में पूरी तरह चेन्नई की हालत खराब हो गई थी। और दोस्तों इसके बाद मिचेल सेंटनर भी केवल तीन रन बनाकर सिराज की गेंद का शिकार बने और दोस्तों चेन्नई के छह विकेट एक सौ उनतीस रन के स्कोर पर गिर चुके थे और चेन्नई को अब आखिरी तीस गेंदों में ये मुकाबला जीतने के लिए नब्बे रन बनाने थे। लेकिन दोस्तों इसके बाद इस मैच में जडेजा ने काफी शानदार बल्लेबाजी करी और उनका साथ महेंद्र सिंह धोनी ने दिया, जहां इन दोनों की शानदार बैटिंग की वजह से इस मैच में चेन्नई की वापसी तो हुई, लेकिन आखिरी ओवर में चेन्नई को प्लेऑफ में पहुंचने के लिए सत्रह रन बनाने थे। और दोस्तों आखिरी ओवर यश दयाल डालने आए, जहां यश दयाल की पहली गेंद पर धोनी ने छक्का भी जड़ दिया था, लेकिन अगली गेंद पर ही धोनी आउट हो बैठे। और दोस्तों इसके बाद अगली चार गेंदों पर केवल एक रन दिया यश दयाल ने और इस मैच को बेंगलुरु ने सत्ताईस रनों से जीत लिया। और इस जीत के साथ दोस्तों चेन्नई की टीम आईपीएल से बाहर हो चुकी है और दोस्तों बेंगलोर ने पूरी तरह प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की कर ली। जहां इस मैच में जडेजा बाईस गेंदों में बयालीस रन बनाकर नॉट आउट रहे, तो इस मैच में धोनी ने भी तेरह गेंदों में पच्चीस रन बनाए थे। जहां इस मैच में आरसीबी की तरफ से मैक्सवेल, मोहम्मद सिराज, लोकी फर्ग्यूसन और कैमरन ग्रीन को एक एक विकेट हाथ लगी थी और यश दयाल ने आखिरी ओवर में कमाल की गेंदबाजी करी और दोस्तों उन्हें दो विकेट हाथ लगे थे।